लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन ख़बरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए तो मैं आई इस सबसे बड़ी आपदा में हमाएं पात जो संसाधन है उनका बहतर से बहतर उप्योग करके आपने इतनी बड़ी लहर का मुकामला किया है साथियों आपसे बादचीत की शुरुआत मैं मैं आपको वो दिन याद दिलाना चाहता हूँ जब आप इस सेवा में आने के लिए तैयारे कर रहे थे आप याद करिये जब आप सिविल सर्वेसेज या अन्य परिशाओं के लिए जुटे थे तो आप अपने परिश्रम पर अपने काम करने के तरीका पर सबसे ज़्यादा विश्वास करते थे आप जिस भी खेत्र में रहे हूँ वहां की छोटी छोटी बारिके से परिचित होते हुए आप सोचते थे कि मैं इस दिक्कत को इस तरह दूर करूँगा आपकी यह सोच आपकी सफलता की सीडी भी बनी आज परिस्थित्यों ने आपको अपनी क्षमताओं की नई तरह से परिशाद देने का अउसर दिया है अपने जिले की छोटे सी छोटी दिक्कत को दूर करने के लिए पूरी समवेदन सिल्टा के साथ लोगों की समस्याओं का समाधान करने के लिए आपकी यही भावना काम आ रही है हाँ कोरोना की इस काल ने आपके काम को पहले से कहीं अधीक चैलेंजिक और डिमांडिंग बना दिया है महामारी जैसी आपदा के सामने सबसे ज़्यादा एहमियत हमारी सम्वेदन सिल्टा और हमारे होसले की ही होती है इसी भावना से आपको जन जन तक पहुँचकर जैसे काम कर रहे हैं उसको और अधिक ताकत से और अधे बड़े पैमाने पर करते ही रहना है साथियों नए नए चैलेंजिस के बीच हमें नए नए तौर तरीकों और समाधानों की जरुरत होती है और इसलिए यह जरुरी हो जाता है कि हम अपने स्थानी अनुभवों को साजा करें और एक देश की रुप में मिलकर के हम सब काम करें अभी दो दिन पहले ही मेरी अन्य कुछ राज्यों के अधिकानियों से भि मुझे बात करने का मुका मिला था उस बैठक में अनेक सुझाव अनेक समाधान अलग अलग जिलों के साथों के तरफ शाये है आज भी यहां कुछ जिलों के अफसरों ने अपने जिलों की स्थिती और अपनी परिणदीजी को हम सब के भी साजा किया है जब फिल पर मोजूद लोगों से बात्चित होती है तो ऐसी अभुत्पुरों परिस्थितियों से निपटने में बहुत अधिक मदद मिलती है अनेक जिलों में परिस्थिति के अनुसार कई इनोवेटिव तरीकों की भी जानकारी आप लोगों से मिली है गाउं में कोरोना टेस्ट की सुविधा अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाने के लिए मोबाइल वैन का तरीका कई लोगों ने अपनाया है स्कूलों पंचायद भवनों को कोवीड केर सेंटर्स में परिवर्तित करने का कुछ लोगों ने इनिशेटिव लिया है आप लोग खुद गाउं गाउं जाते हैं वहां की व्यवस्ताओं की निगरानी करते हैं आप ग्रामिनों से बात करते हैं तो इससे जो वहां का सामान्य नागरीख है या वहां के गाउं के जो एक प्रकार से लीडर लोग हैं पाँच होते हैं दस होते हैं पंदरा होते हैं अलग रक्षेत्र के होते हैं उनको जब संकाओं का समाधान होता है और डायरेक्ली आपके साथ जुड़ते हैं तो उनका आत्मविश्वास अनेक गुणा भड़ जाता है। तो हम कहां जाएंगे हमारा क्या होगा आपको देखते ही सारा मन उसका बदल जाता है। और लंबे अर्शे तक जागरुकता से प्रयास करना है। साथ बीचे कुछ समय में ये बात सही है कि देश में एक्टिव केस कम होने शुरू हुए है। आप भी अपने जिले में अनुभव करते होंगे कि बीच दिन पहले जो एकदम से आपके पर पेशर आया था। अब आपको भी काफी मैसूस होता होगा बढ़लाओ। लेकिन आपने इन डेड़ सालों में ये अनुभव किया होगा है कि जब तक एस संक्रमन माइनर स्क्लेर पर भी मोजूद है तब तक चुनवती बनी रहती है। कई बार जब केश कम होने लगते हैं तो लोगों को भी लगता है कि अब चिंता के बात नहीं वो तो चला गया। लेकिन अनुभव दूसरा है टेस्टिंग और डिस्टंसिंग जैजे मेजर्स को लेकर लोगों में गंभीरता कम न हो। इसके लिए सरकारी तंत्र, सामाजिक संगठन, जनप्रतीनिधी इन सब के बीच में एक सामुहिक जिम्मेवारी का भाव हमें पक्का करना होगा। और प्रशासन की जिम्मेवारी और बढ़ जाती है। कोवीड एप्रोप्रियेट बहेवियर जैसे मास पहनना, हाथ दुलना, जब इन में कोई कमी नहीं आती, आपके जिलों में, आपके जिलों के बाजारों में, गावों में, कम से कम होने के बाद भी, लोग सभी दिशा निर्दोसों का पानन करते हैं, तो ये कोरोना से लड़ाई में बहुत मदद करता है। स्थित्यों पर लगाता नजर रखने से, जीले के सारे प्रमुख विभागों, जैसे पुलिस का विभागों, साब सफाई की बात हो, इन सारी विवस्ताओं का, इनके बीच में बहतर तालमेल और प्रभावी परनाम स्वाभवी ग्रूप से निकनने लगते हैं। मुझे आपके कई जिलों से इस रणनीदी पर काम करने के रिजल्ट्स की जानकरी मिलती रही है। इन जगों पर आपने बाकई बड़ी संख्या में लोगों का जीवन बचाया है। साथियों फिल्ड में किये गए आपके कारियों से, आपके अनुभवों और फिट्बेक से ही प्रैक्टिकल और इफेक्टिव पॉलिसिज बनाने में मदद निलती है। टीका करण की रणदिती में भी हर स्तर पर राज्यों और अनेक स्टेकोल्डर से मिलने वाली सुझावों को सामिल करके आगे बढ़ाया जा रहा है। इसी क्रम में स्वास्त्र मंत्राले की तरफ से 15 दिन के टीकों की उपलबदता की जानकारी राज्यों को दी जा रही है। वैक्सिन सप्लाई, काइम लाइन की प्रस्ता होने से टीका करण से जूड़े मेनेजमेंट में आप सभी को और आसानी होने वाली है। मुझे भी स्वास है कि हर जिले और वैक्सिनेशन सेंटर के स्तर पर सप्लाई और स्रुद्रण होगी। इससे टीका करण से जूड़ी अनिस्चित्ताओं को दूर करने में, पूरी प्रक्रिया को स्ट्रिम लाइन करने में बहुत मदद मिलेगी। वैक्सिनेशन का जो प्लान है, जो कैलेंडर है, उनको हम नियमित रुप से अलग-अलग मिडिया प्लेटफरम पर अधिक से अधिक साजा करेंगे, तो लोगों को कम से कम परेशानी होगी। साथियों, पिछली महामरी यह हो या फिर ये समझे, हर महामारी ने हमें एक बात सिखाई है। महामारी से डील करने के हमारे तौर तरिकों में निरंतर बडलाव, निरंतर इनोवेशन, निरंतर अपग्रेडेशन बहुत जरूरी है। ये वायरस, मुटेशन में स्वरूप बदलने में माहिर है। एक प्रकारते बहुरूपिया भी है और ये वायरस धूर्त भी हैं। तो हमारे तरीके और स्ट्राटेजिज भी डाइनेमिक होने चाहिए। साइन्टिफिक लेवल पर हमारे वैज्ञानिक वायरस के बदलते स्वरूपों से निपटने के लिए दिन रात काम करी रहे हैं। वैक्सिन बनाने से लेकर एसोपीज और नई ड्रुच बनाने तक लगातार काम हो रहा है। जब हमारी administrative approach भी इतनी ही innovative और dynamic रहती है तो हमें असाधान प्रणाम मिलते हैं। आपके जिले की चुनवतियां यूनिक होगी इसलिए आपके समाधान भी उतने ही यूनिक होने चाहिए। एक मिशे वैक्सिन बेस्टेज का भी है। एक भी वैक्सिन की बेस्टेज का मतलब है किसी एक जीवन को जरूरी सुरक्षा कवच नहीं दे पाना। इसलिए वैक्सिन बेस्टेज रोकना बहुत जरूरी है। मेरा ये भी कहना है कि जाब आप अपने जिले के आंकणों की समिक्षा करते हैं तो उसमें अर्बन और रूरल इसको भी अलग-अलग से आप गौर करें। ताकि आपका फोकस रहे, इवन टीर 2, टीर 3 सिटी को भी अलग से उसका अनालीजिस करें। ताकि आप focus way में अपना strategy workout कर सकते हैं, कहां कितनी ताकट लगानी है, किस प्रकार की ताकट लगानी है, यह बड़ी आसानी से आप कर पाएंगे, और इससे जब यह प्रकार से देखेंगे तो ग्रामेन इलाकों में कोरोना से निपटने में मदद मिलेगी, और मैं भी लंबे अरसे तक आपी की तरह कुझनों को काम करते करते हैं, हाँ पहुचा हूँ, मेरा अनुभव है कि गाम को गाओं के लोगों को अगर सही बात समय पर पहुचा दी जाए, तो वो बहुत religiously उसको follow करते हैं, बहुत religiously, और जो शहरों में कभी कभी हमको किसी चीज को लागू कर में महनत पढ़ती हैं, गाओं में उतनी महनत नहीं पढ़ती है, हाँ, clarity चाहिए, गाओं के अंदर एक team बनानी चाहिए, आप देखिये वो परणाम खुद दे देते आपको, साथियों, second wave के बीच, virus mutation की वजह से अब युवाओं और बच्चों के लिए भी जादा चिंता जताई जा रही है, अभी तक हमारी जो रनगीती रही है, आपने जिस तरफ फिल में काम किया है, उसने इस चिंता को उतना गंबीर होने से रोकने में मदद तो की है, लेकिन हमें आगे के लिए और अधीक तैयार रहना ही होगा, और सबसे पहला काम आप कर सकते हैं कि अपने जिले में युवाओं बच्चों में संक्रमान और उसकी गंबीर ताके आकड़े व्यवस्तित करें, अलग से उस पर रेगूलर आप एनालिसिस कीजिए, आप स्वयम भी, मेरा सभी आप प्रमुक अधिकारियों से आग रहे हैं कि आप स्वयम भी उसका अकलन करें, इससे आगे के लिए तैयारी करने में मदद मिलेगी, साथियों मैंने पिछली बार की बैटक में भी और मैंने ये भी कह रहा है कि जीवन बचाने के साथ साथ हमारी प्राठिक्ता जीवन को आसान बानाय रखने की भी है, गरीबों के ल पाई हो, काला बजारी पर रोख हो, ये सब इस लड़ाई को जीतने के लिए भी जरूरी है और आगे बढ़ने के लिए भी आवशक है, आपके पास पिछले अनुभवों की ताकत भी है और पिछले प्रयास्व की सफलता का मोटिवेशन भी है, मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी अपने अपने जीलों को संक्रमन मुक्त करने में सफलता पाएंगे, देश के नागरित का जीवन बचाने में, देश को विज़ई बनाने में, हम सभी सफल होंगे, और मेरा आज कुछ सात्यों को सुनने का मुका मिला है, लेकिन आपके पास हरे के पास कुछन कुछ सफलता की गाथाएं हैं, बड़े अच्छे इनोवेटिव प्रयोक आप सब ने कहीं कहीं किये हैं, अगर वो आप मुझे पहुंचा देंगे, तो जुरूर इसको देश भर में पहुंचाने में मुझे सुभीदा होगी, क्योंकि इंट्रलेक्चुली डिबेट करके कितने भी चीज क्यों ने निकालें, लेकिन उससे ज़्यादा ताकत, जो फिल्ड में काम करता है, उसने जो अनुभव किया है, और उसने जो रास्ते खोजे हैं, वो बहुत ताकतवर होते हैं, और इसलिए आप सब की भूमी का बहुत बड़ी हैं, और इसलिए मेरा आप से आगरह हैं, कि आप इसको निकालिए, दूसरा, पिछले सो साल में किसी के जीवन में इतने बड़े संकट से जूजने की जिम्मेबारी नहीं आई है, आप डिस्टिक में बैठे हैं, आपकी जिम्मे सबसे बड़ा बोज आया है आपने बहुत चीजे अबजर्व की होगी, मानों मन को अबजर्व किया होगा, व्यवस्ताओं की मर्यादाओं को देखा होगा, कम से कम संसाजोनों का अप्टिमम यूटिलाइजिशन करके आपने एक नए रेकॉर्ड प्रस्तापित की होगे, जब भी मुका मिले, इसको ज जुरूरप में डायरी में लिख करके रखिये, आने वाली पीडियों को आपकी अनुभव काम आएंगे, क्योंकि पिछली शतापदी में, सो साल पहले, जो बड़ी महामारी हुई, उसके उतने रकाड उपलब को नहीं है, कि उसका रूप कैसा था, संकट के तना गहरा था, कहां क्या हुआ, बहार निकलने के रास्ते क्या खोजे गए, लेकिन आज हमारे डिस्ट्रिक के अफसर, अगर ये डिस्ट्रिक गैजेट की तरह इसको बनाएंगे, तो भविशी की पीडियों को भी, हमारी ये महनत, हमारी अनुभव, ये आने वाली पीडियों के लिए भी आपको भी इस सफलता के लिए, इस महनत के लिए और आपको और आपकी पूरी टीम को, जिस प्रकार से आप लोगों ने इसका नेतुत्व किया हैं, आपको बधाई देता हूँ, आपकी सरहना करता हूँ, और मैं आशा करता हूँ कि आप और अधिक सफलता प्राप्त और जन सामान्य के अंदर विश्वास परदा करेंगे, सामान्य मानवी का विश्वास विजय की सबसे बड़ी जड़ी बुट्टी है, सबसे बड़ी जड़ी बुट्टी है, इससे बड़ी जड़ी बुट्टी नहीं हो सकती है, और ये काम आप आसानी से कर सकते हैं, आप स कि इन सब के बीच भी आप स्वस्त भी रहें, आपका परिवार स्वस्त रहें, और आपका जिला जल्द से जल्द स्वस्त हो, और नागरिक स्वस्त हो, ये आपकी कामना इश्वत पूरी करें, आपका पुर्शार्थ पूरी करेगा, मेरी तरब से आपको बहुत शुब कामना बहुत बहुत धन्यवाद